Hello students, welcome to LGI online classes. This is Deepti, class six science chapter तो नहीं है, चैप्टर 18 समझ लीजिए आप। तो आज का टॉपिक है हमारा foods that will naturally cleanness your liver. हमारे लीवर को नेचुरली साफ करने के लिए हमें कौन सा भोजन खाना चाहिए। तो आज मैं आपको लीवर से जुड़ी हुई सारी चीज़ें बताऊंगी कि किस प्रकार से हमें क्या खाना चाहिए और किस प्रकार से हमें क्या नहीं खाना चाहिए जिससे हमारा लीवर साफ़ हो सके। तो फर्स्ट पॉइंट है हमारा गार्लिक। हमें गार्लिक से जुड़ी हुई, जैसे गार्लिक मीन्स होता है लहसुन, जो हमारा लहसुन है, garlic is a powerful for numerous diseases and can also clean your lungs as well. Add garlic in your daily diet regardless if you are a smoker or not. It will the detoxify your lungs and reduce the amount of the nicotine, nicotine in your system. कहने का मतलब है कि अपनी डाइट में हमें गार्लिक को ऐड करना चाहिए जिससे हमारा लंग्स साफ़ हो सके। डेली डाइट में यूज़ करना चाहिए क्योंकि जो स्मोकर हो रहे हैं, जैसे जो, जो स्मोक करते हैं उनके लंग्स ज़्यादातर रिड्यूस हो जाते हैं, अमाउंट नहीं मिल पाता क्योंकि गार्लिक में निकोटीन की मात्रा ज़्यादा होती है जिससे हमारे लंग्स में मदद मिलेगी। सेकंड पॉइंट है हमारा ग्रेप्स फ्रूट। ग्रेप्स फ्रूट में हमारा क्या है, क्योंकि खट्टा पदार्थ होता है, विटामिन सी होती है इसमें। This the citrus fruit, citrus fruit का मतलब होता है कि खट्टा पदार्थ, vitamin C contains a lot of the antioxidant that can improve your cellular function and help your lungs recover. हमारे लंग्स को रिकवर करने के लिए ग्रेप फ्रूट मतलब जो ठंड खट्टा पदार्थ है वो इम्प्रूवमेंट लाएगा और हमारी कोशिकाओं जो हमारे लंग्स को रिकवर करेगा। थर्ड पॉइंट है हमारा जिंजर। जिंजर मीन्स होता है अदरक। अद-, ginger is a powerful antibacterial and the antiviral against that can dilate your blood vessel and clean the excess mucus in your lungs. Mucus means होता है हमारा, अ, एक गुदगुदा या बलगम टाइम का हमारे लंग्स में बन जाता है। ब्लड वीजल को क्लीन करने के लिए हमारा अदरक काम करता है, तो हमें ऐड करना चाहिए ये डेली डाइट में।
एंड फोर्थ पॉइंट है हमारा कैरेट। कैरेट में का मतलब है कि गाजर। Carrot are rich in numerous essential nutrients such as vitamins A, B and C as well a lot of minerals. Vitamin A has a positive effect on your tissue and cells. हमारी कोशिकाओं में अच्छा इफेक्ट डालेगा, पॉजिटिव इफेक्ट डालेगा। Why is which is why you should consume raw carrot more often. हमें ज़्यादातर अपने भोजन में कैरेट को ऐड करना चाहिए जिससे हमारी बॉडी से और हमारे लंग्स से जुड़ी हुई सारी कोशिकाओं में मदद मिल सके। ठीक है, तो एंड then हमारा जो लंग्स है, लंग्स सबसे सॉफ्ट चीज़ है हमारे इंटरनल ऑर्गन्स में, क्योंकि हमारे हम लोग स्मोक करते हैं तो हमारा जो सबसे सबसे सॉफ्ट पार्ट है हमारा लंग्स, वो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम में आ जाता है। एंड कहने का मतलब है, हमारे कहने का मतलब है कि जो गैल ब्लैडर है, जो लीवर है, लीवर से में लीवर जॉइंट डाइजेस्ट, क्योंकि हमारा जो लीवर है जो हमारा डाइजेस्ट से जुड़ा हुआ है, एंड फूड यूरिन फेसेस पूरा प्रॉपर तैयार करता है, and stomach, big intestine and small intestine पूरी तरीके से कार्य करता है। तो ये सारी क्रियाएँ लंग्स के द्वारा होता है। तो हमारा जो माउथ है, माउथ से जुड़ी हुई, तो इस प्रकार से माउथ है, नोज़ है, नोज़ पाइप है, वाइन पाइप है, फूड पाइप है, lungs and the bronchial trees, food जो हमारे ब्लड को सर्कुलेट करता है और हमें रेस्पिरेटरी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाता है। तो इस प्रकार से हमें अपने भोजन में अपनी ये चारी चारों चीज़ों को ऐड करना चाहिए जिससे हमारा भोजन food that will naturally cleanness your liver, हमारे लीवर को प्रॉपर तरीके से स्ट्रॉन्ग बना सके और साफ़ कर सके। तो हमने क्या क्या बताया कि हमें लीवर को साफ़ करने के लिए गार्लिक, ग्रेप्स फ्रूट जो सिट्रस कहा जाता है, खट्टा पदार्थ होता है, एंड जिंजर अदरक, इसमें anti bacterial and the antiviral system होता है जो हमारे ब्लड वीजल को साफ करने में मदद करता है, बलगम को अगर हमें कभी कभार खांसी हो जाती है या किसी प्रकार से गले में प्रॉब्लम हो जाती है तब भी हम अदरक का प्रयोग करेंगे, जिससे हमारे अदरक का रस होगा या अदरक के पीसेस को काट कर मुंह में रखेंगे तो जिससे हमारा बलगम साफ़ हो जाएगा, जिससे लंग्स भी साफ़ हो जाएगा। एंड द कैरेट हमने बताया है, कैरेट को भी हमें ज़रूरत के हिसाब से इसमें हमारा न्यूट्रिएंट्स, पोषक तत्व और विटामिन्स पाया जाता है। विटामिन्स ए, बी, सी, ये सारे प्रकार के मिनरल्स, विटामिन्स इसमें मौजूद होते हैं। पॉजिटिव इफेक्ट डालता है हमारी कोशिकाओं को कंज्यूम करने पे। और रॉ कैरेट मतलब पकी हुई कैरेट को ऑफन में मतलब अपनी डाइट में इसको यूज़ करना चाहिए, ठीक है।
तो I hope so ये आपको टॉपिक समझ में आया हो। तो हम नेक्स्ट टॉपिक जल्दी से जल्दी लेकर आएँगे। अभी के लिए गुड बाय, टेक केयर।